नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में झटपट बनने वाला दो तरह का मिर्च का अचार लेकर के आई हूँ। इसके लिए मैंने 250 ग्राम मिर्च खरीद के रखा है, जिसे धो करके सुखा ले और पानी इसमें न रहने। ये वाला कम तीखा होता है और दूसरे तरह का डार्क मिर्च काफ़ी तीखा होता है। जिस तरह का भी आप मिर्च पसंद करें, आप इसे बना सकते हैं। कुछ मेरे पास लाल मिर्च है, ये सूख जाते हैं, जिससे ये लाल हो जाते हैं।
तो
आप इसे धूप में रखें तो ज़्यादा सूख जाएँगे और इसे आप छौंक में इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़े बड़े मिर्च के टुकड़े को आप इसे कट कर लें।
ऊपर से जुड़े भी रहने दे सकते हैं या फिर नीचे से जुड़े रहने दें, बिना कट किए भी यूज़ कर सकते हैं।
आप छोटे छोटे टुकड़े में भी कट कर सकते हैं या फिर इसे एक चीरा लगाएँ और ऊपर से हेड को कट ना करें या फिर बड़े मिर्च को दो टुकड़े में कट कर सकते हैं। आप चाहें तो इसका मिर्च निकाल भी सकते हैं, मीन्स इस मिर्च के बीज को निकाल भी सकते हैं। इन दोनों तरह के मिर्च से मैंने थोड़े से मिर्च कट करके रखे हैं। इसमें स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच हल्दी डाल करके मिला लें। दो नींबू से रस उसका निकाल दें और इसमें मिला दें। बिना तेल के भी आप इसे बना सकते हैं। तेल को पहले गरम करें और ठंडा करें और इसमें डाल दें और बॉटल में भर दें। सिर्फ मिर्च का बनाना हो तो इस तरह से करें। थोड़े से मिर्च मैंने बचा लिए हैं। अब इसमें नींबू को छोटे छोटे टुकड़े में कट करें। अदरक को जूलियन कट करें कुछ इस तरह से। इस अचार को बराबर का अचार कहते हैं। आप जितना नींबू, जितना मिर्च, जितना अदरक लिए हैं उतना ही लहसुन ले लें।
दो नींबू का रस निकाल करके डालें।
नमक और हल्दी डाल दें इसमें और दो चम्मच रोस्टेड अजवाइन मंगरेल डाल दें।
अच्छी तरह से इन्हें मिला लें। इंस्टेंट अचार बनके तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं।
उसे अच्छी तरह से मिला लें। सरसों तेल गरम करके ठंडा करें और उसमें डाल दें। इसे भी अच्छी तरह से मिला लें। अचार बनके तैयार हो गया है। इसे किसी बॉटल में भर लें।
बॉटल क्लीन और ड्राई होना चाहिए।
सिर्फ नींबू को छोड़ करके बाकी आप सेम डे खा सकते हैं, मीन्स तुरंत ही खा सकते हैं। आप इसे ढक्कन लगा करके धूप में रखें।
ढक्कन के पास एक मलमल का कपड़ा लगा दें, उसको बांध दें, उसके बाद तब ढक्कन लगाएं जिससे मॉइस्चर नहीं आते हैं।
और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। यदि धूप नहीं आती हो तो आप गैस पे भी पका करके इसे बना सकते हैं, तब भी ये ख़राब नहीं होता है। इस मेथड से जब कभी भी आप अचार बनाएं तो ये साल भर चल जाता है। यदि आप तेल नहीं डालते हैं तो ठंड के दिनों में 10 से 15 दिन चलते हैं। इसमें और भी मसाले डाल सकते हैं, आप अपने सुविधा के अनुसार और भी डाल सकते हैं, जैसे लाल मिर्च, सौंफ, ब्लैक पेपर, लेकिन मैंने कम मसाले से इसे बनाया है। कभी-कभी सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती है तो आप इस अचार के साथ खाएं तो बहुत ही अच्छी लगेगी। यदि आप मिर्च पसंद ना करते हो तो क्वांटिटी को कम कर सकते हैं या कोई भी चीज़ आपको नहीं डालना हो तो उसको हटा सकते हैं, लेकिन इस प्रोसेस को फॉलो करते हुए आप बनाएं तो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो आपको वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। एक बात का ध्यान रखें, जब कभी भी अचार बनाएं तो उसे गीले हाथों से या गीले चम्मच से ना छुएं, नहीं तो अचार ख़राब हो जाते हैं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and thanks for watching.